आप सभी बच्चों का मैं एक बार फिर स्वागत करती हूँ हमारी आज की कक्षा में। और आज मैं आपके लिए लाई हूँ कक्षा नौ की हिंदी पाठ्य पुस्तक क्षितिज से कैदी और कोकिला नामक कविता का दूसरा भाग लेकर के। कैदी और कोकिला, इसके कवि हैं माखनलाल चतुर्वेदी जी। तो बच्चों, हमने कैदी और कोकिला भाग एक में उन, उस कविता में बहुत सारे भावों को पढ़ा था। माखनलाल चतुर्वेदी जब वह स्वयं एक स्वतंत्रता सेनानी थे और जेल गए थे तो जेल में ही उन्होंने कई अनुभव किए। उन अनुभवों को बटोर करके उन्होंने कविता रची और वही कविता कैदी और कोकिला के नाम से प्रसिद्ध हुई। तो हमने अब तक भाग एक में क्या-क्या पढ़ा, चलिए उसकी एक बार फिर पुनरावृत्ति कर लें। हमने पहले भाग में ये पढ़ा कि कवि ने इस कविता के माध्यम से भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के सेनानियों के साथ जेल में किए गए दुर्व्यवहार और यातनाओं का मार्मिकतापूर्ण ढंग से साक्ष्य प्रस्तुत करने का प्रयास किया है। स्वतंत्रता पूर्व लिखी गई इस कविता में जेल में बैठे कवि के रूप में कैदी और कोयल के मध्य जो वार्तालाप हो रहा है, कवि अपनी उदासी और पीड़ा को कोयल से साझा कर रहे हैं और ब्रिटिश शासन की क्रूर, क्रूरता के प्रति बहुत ही आक्रोशित हैं। हमने ये जाना कि जिस कोयल से वो साझा कर रहे हैं अपनी बातचीत को, अपने मन के भावों को, वो कहते हैं कि ये समय कोई मधुर गीत गाने का नहीं बल्कि मुक्ति के गीत गाने का है। जब कोयल कवि को अर्धरात्रि में चीखती नजर आती है तो कवि को एहसास हुआ कि अब कोयल भी पूरे देश को एक कारागार के रूप में देखने लगी है। हमने ये भी जाना पहले भाग में कि इस कविता में जेल में बंद स्वाधीनता सेनानी की व्यथा को दर्शाया गया है। कवि कोयल से पूछता है कि वह याद, वो यहाँ क्या गाती है और बीच में गाते गाते चुप क्यों हो जाती है। कवि जानना चाहता है कि वह आखिर किसका संदेशा लेकर आई है। आगे कवि ने हमको ये भी बताया था कि कवि को जेल में अन्य अपराधियों के साथ रखा जाता था, उन्हें भरपेट भोजन नसीब नहीं होता था और वहाँ न जीने देते थे लोग, न मरने देते थे। ऐसा लगता था जैसे शासन नहीं बल्कि ये अंधेरे का प्रभाव पड़ा हुआ है।
कैदी के जीवन पर जेल के असर का चित्रण हुआ है इस कविता में। यहाँ पर बेड़ियां और हथकड़ियां, ये कहा गया है कि ये सारी चीजें क्या हैं, कैदियों के गहने हैं। और कवि को लगता है कि जुआं खींचकर वह अंग्रेजों की अकड़ का कुआं साफ कर रहा है। तो अब तक हमने पहले भाग में जो पढ़ा उसकी पुनरावृत्ति कर ली। अब हम देखते हैं कि इसके आगे माखनलाल चतुर्वेदी ने अपनी रचनाओं में क्या लिखा है। आगे लिखते हुए कवि कहते हैं कि इस शांत समय में अंधकार को भेद रो रही हो क्यों? कोकिल बोलो तो, चुपचाप मधुर विद्रोह बीज इस भांति बो रही हो क्यों? कोकिल बोलो तो। यानी इतनी शांति, इतनी शांति है उस कारागार में जिस जेल में लेखक और कई अन्य कैदी वहां पर बंद हैं। तो इस शांत वातावरण में जब रात में कोई काम नहीं होता है तो वहाँ लोग अपने अपने कोठरियों में बंद हो जाते हैं, कैदियों को बंद कर दिया जाता है। अंधकार को भेद यानी अंधकार को चीरती हुई ये तुम्हारी आवाज, ये जो गर्जना है, क्यों हो रही है, क्यों चीख रही हो? कोकिल बोलो तो, चुपचाप मधुर विद्रोह बीज इस भांति बो रही क्यों हो? यानी यहाँ पर कवि को लगता है कि इतनी रात को चिल्लाने का अर्थ ये भी हो सकता है कि कोयल हमारे मन में विद्रोह के बीज बोना चाहती है। किसके खिलाफ? अंग्रेजी शासन के खिलाफ। वह चाहती है कि सभी लोग एकजुट होकर के समाज में एकता एकता लाएं और इस अंग्रेजी शासन का खात्मा करें। तो इसी का बीज वह शायद हमारे मन में बोना चाहती है। चलिए आगे देखते हैं इसका क्या भाव है। इस अर्धरात्रि में शांत वातावरण में तुम अंधकार को चीरते हुए इस तरह क्यों रो रही हो? कोयल बोलो तो, क्या तुम हमारे अंदर अंग्रेजी शासन के खिलाफ विद्रोह के बीज बोना चाहती हो? कवि को लगता है कि कोयल चुपचाप क्या कर रही है, विद्रोह के बीज बो रही है सबके हृदय में। आगे कवि ने तुकांत शब्दों का प्रयोग किया है, देखिए मेरे साथ। लिखा है उन्होंने कि काली तू रजनी भी काली, शासन की करनी भी काली, काली लहर कल्पना काली, मेरे क, मेरी काल कोठरी काली, टोपी काली कमली काली, मेरी लौह श्रृंखला काली, पहले ही हुंकृति की ब्याली, तीस पर है गाली ए आली।
कितने सुंदर भाव यहाँ पे प्रस्तुत किए गए हैं, लेकिन लेकिन यहाँ पर जिस काले र, काले रंग का जो बार बार पुनरावृत्ति हुई है जिस शब्द की, उसके बारे में बताना चाहूँगी कि काला जो रंग होता है वह शांति का और अशुभ प्रति, प्रतीक माना जाता है। तो यहाँ पर क्योंकि उनका मन भी निराशा से भरा हुआ है, आप जिस परिवेश में रहते हैं आपका मन भी उसी हिसाब से ढल जाता है। यदि आप खुश हैं, आपका हृदय खुश है, तो आपको चारों तरफ अच्छाई ही अच्छाई नजर आएगी। लेकिन यदि आप निराश हैं मन से तो आपको बाहर अच्छी चीज़ें भी खराब प्रतीत होंगी। तो यहाँ पर उन्होंने ये बताया है कि हे कोयल, तुम तो स्वयं काली हो और रजनी भी काली, रजनी अर्थात अंधकार, रात, तो ये रात भी काली है, शासन की करनी भी काली, यानी जो अंग्रेजी शासन है उनकी करतूतें भी काली हैं। काली लहर और कल्पनाएं काली, यानी हम जो यहाँ जेल में बैठे हुए हैं, हाँ, हमारे अंदर के जो भावनाएं हैं वो निराशा से भरी हुई हैं, तो वो भी काली हैं। मेरी तो काल कोठरी काली, यानी क्योंकि छोटी छोटी कोठरी और उसमें अंधकार पूरा भरा हुआ, तो ये काल कोठरी भी पूरी काली है। मेरी टोपी काली है, टोपी काली, कमली काली। कमली का अर्थ होता है कम्बल, यानी कैदियों को जो ओढ़ने के लिए छोटा कम्बल दिया जाता है वो भी काले रंग का था। तो इसीलिए लेखक ने कहा है कि टोपी काली, कमली काली, मेरी लौह श्रृंखला काली, अर्थात मैं जिस जेल में हूँ वहां पर जो सलाखें हैं वो भी काली हैं। और पहले की हुकृति की ब्याली, ब्याली का अर्थ होता है सर्पिणी, सांप की तरह, यानी जो हम पे पहरा रखे हुए हैं, नजर गड़ाए रखे हुए हैं, पहरेदार होते हैं ना, कैदियों को जब रखा जाता है तो वहाँ पहरेदार हमेशा चौबीसों घंटे पहरा देते हैं, तो जो पहरेदारों की नजर है वो भी कैसी है, काली है। तीस पर है गाली ए आली, अर्थात यानी छोटी छोटी गलतियों पर कैसे अत्याचार किया जाता था हमारे भारतवासियों पर, तो उस शासन के खिलाफ ये जो आक्रोश है लेखक के मन में भरा हुआ, इस चीज को उन्होंने यहाँ पर व्यक्त किया है। चलिए अब इसका भावार्थ एक बार देख लें। जैसा कि मैंने आपको बताया, काला रंग दुख और अशांति का प्रतीक होता है। कवि कैदी के माध्यम से कह रहा है कि कोयल तू तो खुद काली है और ये रात भी काली है, ठीक इसी तरह अंग्रेजी सरकार की करतूतें भी काली हैं। देश में एक काली लहर छाई हुई है, जे जेल के अंदर अंधकार और निराशा है, और इसी कारण काल कोठरी भी कैसी है बच्चों, काली है। मैंने जो टोपी, मैंने अर्थात कवि, मैंने जो टोपी पहनी हुई है वह भी है काली, और जो कम्बल कवि ओढ़ता है वो भी है काला।
तो लेखक कह रहे हैं कि उनकी श्रृंखलाएं जो जेल की हैं वो भी काली हैं, और काली है हमारे ऊपर दिन भर कड़ी नजर रखने वाले पहरेदारों की हुंकार भी काली सापिन की जैसे हैं, और हमें गालियां भी सुननी पड़ती हैं। हमें अर्थात कवि को, कवि कहते हैं हमसे छोटी सी गलती होती है और पहरेदार हमें गाली दे करके चले जाते हैं। तो इस तरह से उन्होंने बोला कि यहाँ चारों तरफ तो निराशा भरी हुई है, यहाँ पर कोई भी आशा की उम्मीद करना बेकार है, सब जगह सिर्फ कालीमा छाई हुई है। आगे बढ़ते हैं। इस काले संकट सागर पर मरने की मदमाती, कोकिल बोलो तो अपने चमकीले गीतों को क्यों कर हो तैराती, कोकिल बोलो तो। बड़े सुंदर भाव है यहाँ पर। यहाँ पर कवि माखनलाल चतुर्वेदी जी ये कह रहे हैं कि इस काले संकट में, यानी पूरे पूरे देश पर जो काला संकट, कौन सा संकट? यहाँ संकट कौन है? अंग्रेजी शासन का। तो ये जो काला संकट है सागर के समान, यानी सागर का कोई और और छोर प्रतीत नहीं होता, दिखता नहीं है। वैसे ही ये जो संकट है ये भी सागर के समान ही है, ये कब कहाँ खत्म होगा, अंतहीन है। तो वो कह रहे हैं कि यहाँ पर सिर्फ यहाँ पर आदमी जो अत्याचार हो रहा है उससे मरने की ही सोच सकता है। क्यों? क्योंकि चारों तरफ निराशा भरी हुई है। तो वो बोल रहे हैं, कोकिल बोलो तो, क्या तुम इसे देखकर चीख रही हो? अपने चमकीले गीतों को क्यों कर हो तैराती? वो ये ये समझ नहीं पा रहे हैं कवि कि आखिर कोयल अर्धरात्रि को क्यों चीख रही है, वो क्या बताना चाहती है कवि को। तो वो कहते हैं कि तुम्हारे कितने मधुर गीत हैं, कितने सुरीला तुम गाती हो, तो आखिर तुम हम लोगों के बीच यहाँ पर जो जो हमें संदेशा देने आई हो, आखिर क्यों अपने चीखों को बर्बाद कर रही हो, क्यों तुम चिल्ला रही हो, आखिर हमारे अंदर कौन से भाव भरने चाहती हो तुम? कोकिल बोलो तो। तो आगे देखें इसका भावार्थ। कवि कोयल से कहता है कि संकट के इस काले सागर में तुम अपने क्रांति भरे गीतों को आखिर कैसे तैराती हो। अर्थात इसका अर्थ समझिए, इसका अर्थ यह है कि ऐसी विषम परिस्थितियों में भी तुम भला कैसे ये गीत गा लेती हो। इतनी विषम यानी विषम कठिनाइयां, मुश्किल से मुश्किल परिस्थिति में सब जुटे हुए हैं, सब अंग्रेजी सरकार के विरुद्ध लड़ रहे हैं, सब लड़ने मरने के लिए तैयार हैं, किसी तरह से वो गुलामी की जंजीरों को तोड़ना चाहते हैं। तो इसी का भाव इन पंक्तियों के द्वारा निकलता है। आगे बढ़ते हैं।
आगे कवि कह रहे हैं कि तुझे मिली हरियाली डाली, मुझे नसीब कोठरी काली, तेरा नभ भर में संचार और मेरा दस फुट का संसार। तेरे गीत कहावे वाह, रोना भी है मुझे गुनाह, देख विषमता तेरी मेरी, बजा रही तीस पर रणभेरी। अर्थात यहाँ पर उन्होंने, यानी कैदी ने अपनी तुलना किससे की है? कोयल से की है, अपनी परिस्थितियों से की है। उन्होंने इन दोनों की तुलना करते हुए कहा है कि देखो, तुझे मिली हरियाली डाली, यानी तुम स्वच्छंद बाहर घूम फिर सकती हो, हरियाली के बीच घूम सकती हो, मुझे मुझे नसीब कोठरी काली, अर्थात और मेरे नसीब में क्या है, अर्थात कवि को काल कोठरी में बंद कर दिया गया है। तेरा नभ भर में संचार, यानी तू स्वच्छंद होकर के आकाश में पूरा खुला घूम सकती हो, लेकिन मेरा दस फुट का संसार। यहाँ पर दस फुट का संसार का अर्थ यह है कि उस समय उस समय जब अंग्रेजी शासन चलता था तो उस समय क्या होता था, कैदियों को छोटे-छोटे कारागार में रखा जाता था। ठीक है, दस, दस बाय दस फुट का जो, जो कोठरी होता था उसमें ना आप ठीक से बैठ सकते हैं, ना आप उठ सकते हैं, ना आप सो सकते हैं। तो कितनी यातनाएं कैदियों को दी जाती होगी उस समय। कवि ने सिर्फ यही अनुमान लगाने के लिए, यही बताने के लिए इस कविता की रचना की है। तो इसीलिए वो कह रहे हैं कि देखो मेरी स्थिति कैसी है और कोयल तुम देखो कि तुम्हारी स्थिति कैसी है। वे कह रहे हैं कि तेरा तो नभर में संचार, पर मेरा, मेरा तो दस फुट का संसार। तेरे गीत कहावे वाह, जब तुम मधुर गीत गाती हो। कवि कह रहे हैं कि कोयल जब तुम मधुर गीत गाती हो, मीठा सुरीला गाती हो, तो तुमको वाहवाही मिलती है कि कितना सुंदर गीत गाया है। लेकिन मेरी परिस्थिति यहाँ पर अलग है, मुझे तो यहाँ पर रोना भी मना है। रोना भी क्या है, एक गुनाह है। गुनाह अर्थात जिसके लिए आपको दंड दिया जाता हो, यानी वो तो अपनी परिस्थिति पर रो भी नहीं सकते। तो इसीलिए वो कह रहे हैं देख विषमता तेरी मेरी, अर्थात कवि कह रहे हैं कि देखो तुम में अर्थात कोयल में और कैदी में कितना यहाँ पर अ, अंतर है। तो बजा रही तीस पर रणभेरी। और कवि ये भी बोल रहे हैं कि तुम, तुम जो बाहर बैठ करके रात में कूक रही हो, क्या तुम तीस पर रणभेरी अर्थात युद्ध का बिगुल बजा रही हो? क्या तुम चाहती हो कि हम स्वतंत्रता आंदोलन में कूद जाएं? क्या, क्या तुम इसके लिए हमें जगा रही हो रात में? क्या तुम नहीं चाहती कि हम पल भर का भी, क्षण का भी आराम करें, हमारे अंदर वो जोश बना रहे कि हम स्वतंत्रता संग्राम में अपना, अपना पूरा सहयोग दे सके।
चलिए एक बार इसका भावार्थ पूर्ण रूप से देखें। यहाँ पर कवि ने स्वतंत्र कोयल एवं बंदी कैदी को उन दोनों की मनोस्थिति की तुलना मार्मिक रूप से की है। यहाँ को यहाँ पर ये बताया गया है कि जहाँ पर कोयल हरे वृक्ष की डालियों पर बैठ सकती है, स्वच्छंद होकर के नफ में घूम सकती है, वहीं एक कैदी को दस फुट की काल कोठरी में रहना पड़ता है। लोग कोयल के गाने की प्रशंसा करते हैं, लेकिन वहीं एक कैदी के लिए रोना भी मना है। इस प्रकार दोनों में जमीन आसमान का अंतर है। फिर भी वह युद्ध का बिगुल बजा रही है। वो चाहती है कि यह बिगुल बजते रहे, यानी युद्ध निरंतर चलता रहे, कि कोई किसी व्यक्ति के अंदर जोश समाप्त न हो जाए। चलिए अगली पंक्तियां देखें। इस हूँ कृति पर अपनी कृति से और कहो क्या कर दूं, कोकिल बोलो तो मोहन के व्रत पर प्राणों का आसव किसमें भर दूं, कोकिल बोलो तो। हूँ कृति का अर्थ होता है हुंकार, और यहाँ पर जो एक शब्द प्रयोग किया गया है मोहन, मोहन का अर्थ है मोहनदास करमचंद गांधी। तो इसमें कवि कह रहे हैं कि इस हूँ कृति पर, इस इस हुंकार पर मैं कृति और क्या, अर्थात यहाँ पर बताया जा रहा है कि लेखक का कार्य है जोश भरी रचनाओं को लिखना और अपनी रचनाओं के द्वारा लोगों के अंदर जोश प्रभावित प्रवाहित करना। लेकिन वो कह रहे हैं कि बताओ मैं इससे ज्यादा और क्या कर सकता हूँ और क्या करूँ, कोकिल बोलो तो। मोहन के व्रत पर, मोहन अर्थात मोहनदास, तो वो कह रहे गांधी जी के, गांधी जी ने जो स्वतंत्रता संग्राम का आंदोलन छेड़ा था उस समय, उस व्रत पर, उस व्रत पर क्या मैं अपने अपने अपना प्राण झोंक दूं, क्या उसमें मैं अपने प्राण दे दूं? और बताओ मैं इस स्वतंत्रता आंदोलन में और कैसे और क्या कर दूं, किस तरह से और अपना योगदान दे दूं, कोकिल बोलो तो। देखते हैं इसका भावार्थ। कवि कहता है कि कोयल की जो पुकार पुकार पर वह कुछ भी करने को तैयार है। कैदी कोयल से पूछ रहा है कि कोयल मुझे बता कि गांधी जी द्वारा चलाए जा रहे इस स्वतंत्रता संग्राम में मैं किस तरह से अपने प्राणों को झोंक दूं, यानी अपना शत प्रतिशत लगा दूं, क्योंकि उन क्योंकि वो एक कवि हैं और कवि का काम होता है रचनाएं लिखना, कृतियां लिखना। तो वो कह रहे हैं कि मैं तो अपना शत प्रतिशत दे रहा हूँ, यहाँ तक कि मोहनदास करमचंद गांधी की के जो व्रत है, उनका जो आंदोलन है, उसमें भी मैं अपना भागीदार उनका बना हूँ। और बताओ मैं इससे ज़्यादा और क्या करूँ। तो वो बार बार कोयल से पूछ रहे हैं कि कोयल बताओ, कुछ तो बोलो कि और मैं क्या करूँ। तो इसी के साथ हमारा दूसरा भाग यहाँ पर ख़त्म होता है।
अब आइए इस दूसरे भाग से संबंधित प्रश्न उत्तर की तरफ चलें। अब यहाँ पर पहला प्रश्न है कि कवि ने कोकिल के बोलने की किन कारणों की संभावना बताई है, यानी वो कौन-कौन से कारण हो सकते हैं कि कोकिल रात में आकर के कारावास के ऊपर कूक रही है, क्यों, आखिर क्या इसका कारण है। चलिए देखें इसके कारण को। कोकिला कोई संदेश पहुंचाना चाहती है, ये भी हो सकता है कि हो सकता है वो किसी के लिए कोई संदेशा लेकर आई हो। दूसरी संभावना बताई गई है कि उसने दावानल की दावानल की लपटें देख ली हों, अर्थात जो विद्रोह देश में लोगों के मन में विद्रोह उठ रहा है वो एक जंगल की आग की तरह फैल रहा है, तो हो सकता है उसने इस चीज को भांप लिया हो और यही बताने के लिए वो अर्धरात्रि में आई हो। तो ये भी एक अंदेशा ले कवि ने लगाया है। आगे को उन्होंने कहा है कि समस्या अत्यंत गंभीर है, इसीलिए वह सुबह होने की प्रतीक्षा नहीं कर पाती है। और ये भी अंदाजा लगाया है कि हो सकता है कि कोई संदेशा जो हो बहुत महत्वपूर्ण हो और इसीलिए वो सुबह तक इंतजार नहीं की, हो सकता है उसे रात में ही वो संदेशा देना हो, लेकिन वो संदेशा आखिर क्या है, यही वार्तालाप इस कविता में चल रहा था। और अंत में आखिरी अंदेशा उन्होंने लगाया कि क्रांतिकारियों के मन में देश प्रेम की भावना को और मजबूत करने आई है। हो सकता है कोयल ये चाहती हो न, कोयल ये चाहती हो कि किसी का भी जोश आज़ादी के प्रति ठंडा ना हो, और वो इसी जोश को बनाए रखने के लिए वो युद्ध का बिगुल बजाने आई हो रात में। चलिए दूसरा प्रश्न देखते हैं। कवि को कोयल से ईर्ष्या क्यों हो रही है? बहुत अच्छा प्रश्न है ये, क्योंकि कविता की कुछ पंक्तियों में इसका जिक्र किया गया है। उसमें बताया गया है, उसमें अलग-अलग परिस्थितियों के बारे में बताया गया है कि कवि, कवि की परिस्थिति कैसी थी, कोयल की परिस्थिति कैसी थी। तो आखिर इन, इनकी तुलना करते हुए लेखक को कोयल से क्यों ईर्ष्या हो रही थी? चलिए उत्तर देखें अब। कोयल की स्वतंत्रता से कवि को ईर्ष्या हो रही थी, क्योंकि जो स्वतंत्रता होती है उसका मूल्य वही जानता है जिसे वो प्राप्त ना हो, यानी जो गुलामी में जी रहा हो उसे ही वो स्वतंत्रता का मूल्य पता होगा। तो यहाँ पर उनसे सबसे पहली ईर्ष्या इसलिए हो रही थी क्योंकि कवि स्वयं एक कैदी के रूप में जेल में था और जो कोयल थी, कोकिला थी, वो बाहर कूक रही थी। तो उन्होंने कहा है कि वो आकाश में आकाश में स्वतंत्रता से उड़ान भर रही है और कवि क्या कर रहा है, कवि जेल की काल कोठरी में बंद है और कोयल गा गा कर बाहर आनंद प्रकट कर रही है। वो बाहर कूक सकती है, आज़ादी से विच्छंद कर सकती है, लेकिन ऐसा कवि नहीं कर सकता है। क्यों? क्योंकि वो काल कोठरी में बंद है। और एक परिस्थिति उन्होंने बताई है कि यहाँ तो कवि का रोना भी क्या माना गया है? एक गुनाह माना गया है, जिसके लिए उसे दंड भी मिल सकता है। यानी उसकी समस्त परिस्थितियाँ विपरीत हैं। किसके विपरीत हैं? कोयल की परिस्थितियों के विपरीत हैं। आगे देखते हैं, कोयल और कैदी के बीच की समानता को स्पष्ट कीजिए। अब हमने हमने दोनों की विभिन्न परिस्थितियों के बारे में जाना, लेकिन अब इस प्रश्न में हम बताएँगे कि कोयल और कैदी इन दोनों के बीच की समानताएँ क्या हैं, किस चीज में वे दोनों बराबर हैं। चलिए उत्तर देखें अब। कोयल और कैदी दोनों ही गुलाम देश के वासी हैं। ये तो बिल्कुल सही बात है, क्योंकि गुलामी के इस जंजीर में दोनों ही जकड़े हुए हैं। अंग्रेजों द्वारा किए जा रहे अत्याचारों के कारण वे दोनों ही दुखी हैं। जहां कोयल की हूक में वेदना भरी हुई है, वहीं कवि का दर्द उसकी रचनाओं में छिपा है। कोयल आजादी का संदेश संदेश दे रही है, तो कवि अपनी कृतियों से लोगों के मन में जोश भर रहा है। तो ये सारी जो बातें हैं ये दोनों में एक समान पाई गई हैं। अगला प्रश्न है, देख विषमता तेरी मेरी, इसमें किस विषमता की ओर संकेत किया गया है? तो इसका उत्तर होगा, देख विषमता तेरी मेरी के माध्यम से कवि और कोयल के बीच अंतर को स्पष्ट किया गया है। दोनों में क्या अंतर है? कोयल हरे भरे पेड़ों की डाली पर उड़ती फिरती रहती है और कवि दस फुट की कोठरी में कैदी सा जीवन व्यतीत कर रहा है। गीत गाने पर कोयल को प्रशंसा मिलती है, पर कवि का तो रोना भी एक गुनाह माना गया है। और खुले खुले आसमान में उड़ रही है कौन? कोकिल। पर कवि का जीवन सिर्फ उस काल कोठरी में ही सिमट कर रह गया है। अगला प्रश्न है बच्चों, कवि जेल के आसपास अन्य पक्षियों का चहकना भी सुनता होगा, लेकिन उसने कोकिला की ही बात क्यों की है अपनी इस कविता में? बहुत अच्छा प्रश्न है। तो इसका उत्तर आप अनुमान लगा के देख सक, दे सकते हैं, आप स्वयं भी सोच सकते हैं कि जब कवि माखनलाल चतुर्वेदी जी कैदी के रूप में उस कारागार कारावास में जब अपना जीवन व्यतीत कर रहे थे तो आसपास तो कई चिड़िया घूमती होगी जेल के आसपास, लेकिन उन्होंने अपनी इस रचना में केवल कोकिला यानी कोयल का ही जिक्र क्यों किया है? कुछ तो खास बात होगी ना उसमें। तो चलिए अब देखें कि वो खास बात है क्या।
यहाँ कोकिला भारत माता का प्रतीक मानी गई है। कोकिला रात के समय नहीं बोलती है, उसकी आवाज़ से कवि का, कवि को वेदना की अनुभूति हो रही है। अतः रात को उसका इस प्रकार से करुण स्वर में गाना जो कैसा लगता है, आने वाली संकट का प्रतीक माना गया है। कोकिला की आवाज़ अन्य पक्षियों से अधिक मधुर और भिन्न होती है, इसीलिए कवि ने कोकिला की ही यहाँ पर बात की है। तो यहाँ पर बड़े साफ शब्दों में ये बता दिया गया है कि कवि ने क्यों अपने कविता में केवल कोयल का ही जिक्र किया है। ठीक है, क्योंकि कोकिल रात में नहीं घूमती है, वो दिन में घूमती है, पर यहाँ पर इस कविता में रात में वो कूक रही है, अपनी वेदना सुना रही है। तो इससे डर लगता है कवि को कि कोई आने वाली भारी संकट का अंदाज़ा लगा रहे थे कि कहीं ये अशुभ तो नहीं है, कहीं कुछ और तो नहीं होने वाली है, होने वाला है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब ये जो प्रश्न हमारे समक्ष है, ये प्रश्न का उत्तर आप देंगे। प्रश्न है कि आपके विचार से स्वतंत्रता सेनानियों और अपराधियों के साथ एक सा व्यवहार क्यों किया जाता होगा? क्योंकि इस कविता में मैंने ये बताया है कि उनको आ, कैसे दूसरे चोरों और इन सब के साथ भी एक ही कारावास में रखा जाता था। तो इस तरह का व्यवहार आखिर अंग्रेजी सरकार स्वतंत्रता सेनानियों के साथ क्यों करती थी? क्योंकि स्वतंत्रता सेनानी अलग होते हैं, वो तो कोई चोर लुटेरे नहीं होते हैं, लेकिन उनको उसी उसी कारावास में रखा जाता था जहाँ पर ऐसे निम्न दर्जे के अपराधी रहते थे। तो आप लोगों को क्या लगता है कि ऐसा अंग्रेजी जो शासन चल रही थी उस समय, वो क्यों ऐसा हमारे स्वतंत्रता सेनानियों के साथ ऐसा व्यवहार करते थे? तो इसका उत्तर आप स्वयं ढूंढें, चर्चा करें अपने मित्रों के साथ। और उम्मीद करती हूँ कि आपको कैदी और कोकिला भाग - 2 अच्छे से समझ में आ गई होगी। और इसी के साथ अब मैं विदा लेती हूँ। धन्यवाद।